हेलो फ्रेंड्स, आज मैं गेहूं के आटा और सूजी का केक दिखाने जा रही हूं, जिसका मुझे बहुत बहुत अच्छा रिव्यूज़ आया है। मेरी खुद का ये केक मेरा इनोवेटिव है, healthy वर्जन है। तो चलिए शुरू करते हैं। 1 कप पानी लिया है मैंने और इसी के अंदर ही मैं हाफ कप दूध डाल रही हूँ और इसका मैं एक मिक्सचर बनाऊंगी। और ये मेरा खुद का इनोवेशन है, मेरी खुद की Recipe है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। सूजी को मैं फाइन पाउडर बनाऊंगी, मिक्सर जार में रख डाल रही हूँ और इसका मैं अभी फाइन पाउडर करूँगी। जितना हो सके उतना करना है, ज़रूरी नहीं एकदम फाइन गेहूं के आटे जैसा नहीं होगा, पर थोड़ा दरदरा रहेगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए, थोड़ा जो ये आटा है वो थोड़ा दरदरा है, पर वो चल जाएगा। देखिए इतना हुआ है। तो अभी इसको मैं थोड़ा साइड में रखती हूँ। इसके अंदर मैं केसर पिस्ता essence डाल रही हूँ, हाफ टी स्पून जितना। अगर आपके पास नहीं है तो आप केसर और इलायची डाल सकते हो, कोई भी essence जो भी आपका मन पसंद है। और इसको मिक्स करती हूँ। ये देखिए इस तरह से मिक्स कर दिया मैंने। और अभी इसको इसके अंदर में जो ये सूजी पाउडर बनाया है ये डाल रही हूँ। देखिए इसको अंदर मैंने सूजी का पाउडर डाल दिया है। अभी इसको थोड़ा ऐसे मिक्स चम्मच से और अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। तो ये हाफ कप सूजी था जिसका मैंने पाउडर बनाया है। अभी इसमें मैं तेल डाल रही हूँ one third cup. One third cup तेल डालने के बाद मैं बीटर से इसको आधा मिनट मिक्स कर रही हूँ ताकि उसका मिक्सचर अच्छे से बन जाए, बहुत अच्छा बनेगा। इस तरह से आप करेंगे, नहीं तो हाथ से भी घुमा सकते हो। तो एक मिनट, मैंने आधा मिनट किया, अगर हाथ से करना है तो वन मिनट। अभी मैं इसके अंदर ही Sugar powder डाल रही हूँ। ये देखिए इसके अंदर मैंने अभी three fourth cup sugar powder डाल दिया है इसी मिक्सचर के अंदर। देखिए अभी तो वापस मैं बीटर हाफ मिनट चला रही हूँ। अगर आपको हाथ से करना है चम्मच से तो वन मिनट घुमाते रहना। इस तरह से अच्छा उसका टेक्सचर आता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मिक्सचर बन चुका है। तो सूजी अब अंदर वो पूरा एब्जॉर्ब करेगी। अभी ड्राई Ingredients में एक कप मैंने गेहूं का आटा लिया है। इसी के अंदर मैं वन टीस्पून Baking powder डाल रही हूँ और इसी के अंदर मैं हाफ टी स्पून Bakingsoda डाल रही हूँ। उसको अच्छे से छान रही हूँ ताकि अच्छे से मिक्सचर बन जाए उसका। ये देखिए बन गया है। और अभी मैं थोड़ा येलो, एक दो ड्रॉप एडिबल येलो कलर डाल रही हूँ। optional है, आपको डालना है तो डालिए, नहीं डालो तो चलेगा, कोई उसका नहीं है। अभी जो गेहूं का आटा, Baking powder और Bakingsoda का मैंने छाना था, इसी में मैं डाल रही हूँ। ये देखो इस तरह से डाल के अभी बीटर से पहले ऐसे ही घुमाओ तो अच्छे से पहले मिक्स हो जाए, फिर आधा मिनट जितना उसको बीटर चालू करना है। और अगर हाथ से करे हो तो एक मिनट घुमाते रहना, कोई चम्मच से या किसी से भी। और इस तरह से मैंने आधा मिनट जितना, फ्यू सेकंड्स, आधा मिनट जितना मैंने बीटर चलाया है। इस तरह से देखिए, और ऐसे करने से टेक्सचर देखिए कितना अच्छा हो गया। अभी मैंने टीन में oil और मैदे से ग्रीस किया, mix nuts से मैं इसको गार्निशिंग कर रही हूँ। का, काजू बादाम आपको जो भी है Mix seeds से मैं थोड़ा इलायची पाउडर भी ऊपर से स्प्रिंकल कर रही हूँ। मुझे ये अच्छा लगता है, मेरे कस्टमर को भी अच्छा लगा। तो अभी मैं इसको बेक करने रखती हूँ गैस के ऊपर। कुकर में सीटी निकाल दिया है, 40 मिनट स्लो पे किया है मैंने, ये देखिए। और थोड़ा बच गया था तो ये मैंने इस तरह से एक छोटा कटोरे जितना मैंने अलग से किया, मतलब दो केक बने, इसमें से एक बड़ा केक बना, एक छोटा मेरा केक बना। ये देखो अभी मैं देखती हूँ बन चुका है केक। तो ये इस तरह से स्लो पे, एकदम स्लो पे 35 टू 40, 35 मिनट के बाद चेक करना, मैंने 40 मिनट्स रखा है। तो अभी मैं निकाल रही हूँ, एक छोटा थोड़ा बैटर बच गया था तो इस तरह से मैंने इस तरह से मेरा छोटा कटोरा था उसमें मैंने स्टील का था और उसमें oil और थोड़ा मैदा डाल दिया था डस्टिंग करके, और नीचे इस तरह से ये बन गया। देखो नीचे मैंने एक कप केक का लाइनर डाल दिया था। तो ये मेरे दो केक अच्छे से बन गए, एक बड़ा और एक छोटा। तो फ्रेंड्स ये अभी मैं अनमोल्ड करके दिखाती हूँ, आप देखो कि इतना अच्छा बना, इतनी अच्छी मेरे कस्टमर ने तारीफ़ की कि मैं आपको क्या बोलूँ। और इससे ये मिक्सचर ये से इतना माप से आधा किलो से ऊपर बनता। ये देखिए केक कितना अच्छा लुक का, ये देखो मैं फिंगर रख रही हूँ, इतना अच्छा टेक्सचर है कि मैं आपको बार-बार ऐसे तारीफ़ की जाती हूँ, पर जब तक आप खुद नहीं बनाओगे तो आपको पता चलेगा कि कैसे बना। तो आप खुद बनाइए ये Recipe से, मैं रिटर्न डिस्क्रिप्शन में भी डाल रही हूँ। ये केक बहुत healthy है, बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा है और बनाने में देर नहीं लगती है। फटाफट एक साइड गैस पे कुकर पे रख दो, दूसरी साइड आप खाना भी बना सकते हो। इस तरह से मैंने एक बड़ा मेरा केक था वो और एक ये मैंने छोटा दो बना दिया, आपको दिखा दिया मैंने कैसे बनाया है। आप खुद ये केक बनाइए, healthy healthy बच्चों को खिलाइए, ज़रूर बच्चों खाएंगे। उनको क्या पता कि उसमें गेहूं का आटा है कि सूजी है। आप टेस्टी टेस्टी बनाइए, अच्छा फ्रेगरेंस डालिए तो बच्चे ज़रूर आपके हाथ के केक खाएगा। ये बहुत healthy है। मेरे कस्टमर ने मुझे इतनी तारीफ़ की कि बहुत अच्छा बना है। आप देखिए, पढ़िए, मेरे कस्टमर कितना खुश है। तो प्लीज़ ये healthy healthy बच्चों को बना के खिलाइए, खुद भी खाइए, फैमिली खुश हो जाएगी। Healthy खाना खाएंगे, Healthy Cake खाएंगे तो healthy रहेंगे। केसर, पिस्ता, काजू, बादाम सब डाला है तो ये इसमें प्रोटीन्स, विटामिन्स बन मिलेंगे। आप ज़रूर बनाइए और एंजॉय कीजिए।